स्वागत है आप सबका England women tour of New Zealand के अंदर। ये दूसरा टी ट्वेंटी I है जो खेला जाएगा saxton oval nelson के ऊपर। मैच टाइमिंग है सुबह के साढ़े पाँच बजे। तो इस मैच के अंदर आपको मिलिया खैर और सोफी डिवाइन वापसी करती हुई दिखेगी फॉर न्यूजीलैंड वीमेन। पिछले मैच की समरी की बात करते हैं तो इसके अंदर न्यूजीलैंड को बर्खास्त मिली थी। हुआ क्या था, इंग्लैंड आती है, पहले बैटिंग करती है और इन्होंने 160 बनाया, 161 का टारगेट दिया चार विकेट के नुकसान पे। हीदर नाइट कप्तान सीना तान के चली थी यहाँ पर, तिरसठ रन की पारी खेली मात्र उनचालीस गेंदों के अंदर। माया बुशीरी ने 43 किया 40 बॉल्स के अंदर, इन्होंने एंकर किया इनिंग्स को। डंकली ने 32 किया 24 गेंदों में, टैमी ब्यूमोंट ने 15 बनाए। जैस खैर, फ्रांस जोनस और ली तऊ को एक एक सफलता मिली। न्यूजीलैंड आती है चेस करने, होम टीम। उनकी साइड से भी सूजी बेट्स जो कैप्टनसी कर रही थी वो चली थी सिर्फ पैंसठ रन की पारी खेली इक्यावन गेंदों के अंदर। ब्रूक हैलिडे ने 27 नाबाद किया 23 बॉल में, प्लेमर ने 21 किया चौबीस बॉलों में, जैस खैर ने 8 बनाया, लॉरेन बेल को 2 और सारा ग्लेन को एक सफलता मिली। न्यूजीलैंड इस पांच मैच की सीरीज को एक जीरो से हार चुकी है और इंग्लैंड इसको एक जीरो से लीड कर रही है अभी फिलहाल, जो पांच मैच की सीरीज है। इंग्लैंड ने पहला टी ट्वेंटी सत्ताईस रन से जीता। तो देखते हैं इस मैच में क्या होता है। और जो तीसरा टी ट्वेंटी है ना, ये भी इसी वेन्यू के ऊपर खेला जाएगा चौबीस मार्च को। तो ये बहुत अच्छे मौके हैं दूसरा और तीसरे टी ट्वेंटी के अंदर न्यूजीलैंड के पास कि सीरीज को थोड़ा सा अपनी तरफ कर लें दो एक से दोनों मैचेस जीत के, क्योंकि चौथे और पांचवें टी ट्वेंटी के अंदर Capsey, Sophie Ecclestone, Nat Sciver Brunt, Danni Wyatt, ये सुपरस्टार प्लेयर्स आ जाएंगे, तो मुश्किल हो जाएगा उनके लिए बहुत ज़्यादा। तो इस वीडियो में डिस्कस क्या करेंगे, सबसे पहले कंडीशंस के बारे में बात करेंगे कि यहाँ पर जो पिच रहती है वो किस तरह से बिहेव करती है, और जो वेन्यू है ना Saxton Oval, one of the most picture stadium है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, आप व्यू देखिए स्टेडियम का, आपको कुछ याद आ रहा है ये व्यू देख के? लॉर्ड ऑफ रिंग्स, ठीक है, तो आपने एक वेब सीरीज देखी होगी जिसके अंदर ऐसे नज़ारे दिखाए जाते हैं, खूबसूरत ये ग्राउंड है भाई सब, देखिए आप एक बार। तो इसके बारे में चर्चा करूंगा कि कंडीशंस कैसी रहती है, फिर हर एक प्लेयर के स्टैट्स है, इस मैदान पे किस प्लेयर ने क्या किया हुआ, किसका होम ग्राउंड है। फिर हम आएंगे लास्ट में मैचअप्स की तरफ, किस बॉलर ने किस बैटर को कितनी बार आउट किया है, ये जानना भी बहुत जरूरी है। टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, फायदा क्या है, जैसे मैंने आपको पहले टी ट्वेंटी के अंदर जो डुनेडिन पे खेला गया था उसमें मैंने आपको बाउंड्री डायमेंशन दिया था और पिच की फोटो दी थी, मेरे को याद है ना, मैंने दी थी, आप जाके देख भी सकते हो। तो वो मैं आपको फिर से दे दूंगा, ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे दिया हुआ है, अलार्म सेट कर लेना भाई, ठीक है, पाँच बजे का भूल मत जाना सुबह। saxton oval nelson का ग्राउंड है ना भाई, क्या गजब का व्यू आता है स्टेडियम का। तो इस वेन्यू के ऊपर 21 जनवरी को लास्ट टाइम मैच खेला गया था 2023 के अंदर। इस वेन्यू पे बहुत कम क्रिकेट खेली जाती है, आपको ध्यान रखना है। और रिसेंटली इस वेन्यू पे अभी 2023 के दिसंबर महीने में बांग्लादेश की टीम यहाँ पे टूर करने आई थी मेंस की, उनका भी यहाँ पर ओडीआई मैच हुआ था, वो भी मैंने कवर किया था। तो क्या वहाँ पे मैंने ऑब्जर्व किया आपको बताता हूँ। ये जो ट्रैक होता है बढ़िया होता है बैटिंग करने के लिए, और जो स्पिनर्स होते हैं उनको भी यहाँ पर हेल्प मिलती है, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो लास्ट टाइम मैच हुआ था Central Hinds versus Otago Sparks का 21 जनवरी को खेला गया था। उस गेम में जो टीम पहले बैटिंग करने आती है 130 बनाती है 9 विकेट के नुकसान पे। ओटागो चेस करने आई, इन्होंने इसको 8 बॉल रहते चेस कर लिया, 4 विकेट से जीत दर्ज करी। 118 बना, टारगेट चेस नहीं हुआ। 86 बना, टारगेट चेस हो गया, मात्र 10 ओवर के अंदर 114 बना, टारगेट चेस नहीं हुआ। तो न्यूजीलैंड वीमेन 4 में से 3 मैचेस यहाँ पर जीती है जितने उन्होंने खेले हैं। इंग्लैंड वीमेन यहाँ पर पहली दफ़ा खेलने वाली है। बैटिंग फर्स्ट 2, चेस करते हुए 2 मैचेस जीतेंगे, ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। और प्रति ओवर 7 के आसपास हमेशा यहाँ पर रन बनते हैं। जो लास्ट मैच था C H versus O S women का, उसमें 7 विकेट पेसर का, 6 विकेट स्पिनर्स का था। अभी विकेट कॉलम को समझता है, जो पिछले 4 मैच यहाँ पर हुए हैं महिलाओं के, विमेंस के, उनमें 24 विकेट निकाला पेसर्स ने। पहली पारी के अंदर 16, थोड़े से इंपॉर्टेंट होते हैं, पहली पारी में पेसर्स, दूसरी पारी के अंदर 8। स्पिनर्स के 25 है, पहली पारी में 9 और दूसरी पारी के अंदर स्पिनर्स के में ज़्यादा 15 विकेट्स है। सारे के सारे विकेट राइट आर्म पेसर्स के हैं, ऑफ स्पिनर्स का 15, लेग स्पिनर्स का 4, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 6 विकेट है। अब मैं आपको पिच की फोटो दिखाता हूँ। रिसेंटली जो बांग्लादेश के अगेंस्ट मैच हुआ था, इसमें आप देख सकते हो अनामुल और सौम्य सरकार ओपन कर रहे थे, एडम लिन बॉलिंग कर रहे थे। तो पिच यहाँ पर इस तरह से देखी थी, शाइन दिख रही पिच के ऊपर। लास्ट टाइम जब मैच हुआ था बहुत बेहतर पिच थी, और जब फोर्ड ट्रॉफी के यहाँ पे मैचेस हुए थे तब पिच ऐसी थी, तभी भी मेरे को पिच बहुत बेहतर दिखी थी। ना ज़्यादा ग्रास, ना ज़्यादा इस पर ड्राइनेस, एकदम कहते हैं ना प्योर सरफेस है, जिसमें सबके लिए कुछ ना कुछ थोड़ा थोड़ा है। ये स्टेडियम का व्यू आप देख सकते हैं, ये मैंने रिसेंटली सीरीज़ में निकाला था, बहुत प्यारा व्यू होता है भाई। न्यूजीलैंड में होता क्या है, एक तो जो मैचेस होते हैं वो जनता बैठ के देखती है ग्रास बैंक के ऊपर, धूप के ऊपर बैठ जाती है, आराम से आती है, पेड़ों के नीचे बैठ के मैच देखती है। वो भी एक बहुत प्यारा सीन क्रिएट करता है। क्यों स्टैंड्स में मैच देखने का वो मज़ा नहीं है जो आप ज़मीन पे बैठ के आराम से मैच देखते हो पेड़ के नीचे। ये देखो आप, गजब का व्यू है। ये स्पेशल पिच रिपोर्ट है, बताना मेरे को कमेंट करके कैसी लगी। चैनल पर न्यू सब्सक्राइब कर लो, घंटी बटन दबा दो। ये प्लेयर्स का नेट स्टेशन वाला एरिया, इतनी सारी कार है भाई पूछो मत आप, इधर कार खड़ी है उधर खड़ी है, तो माहौल पूरा सेट है यहाँ। दोनों टीम्स ने आपस के अंदर 32 खेला, 24 जीती है इंग्लैंड, 7 जीती है यहाँ पर न्यूजीलैंड वीमेन, एक मैच नो रिजल्ट गया है। सूजी बेट्स ओपन करती है इजी गीश के साथ, मिलिया खैर 1 down, Sophie Devine 2 down है, Maddy Green, Brooke Halliday, Hannah Rowe, Jess Kerr, Lee Tau, Rosemary Mair, Fran Jonas आपको दिख जाएंगे। इस गेम में थोड़ी सी दिक्कत ये आएगी कि इस टीम में पहले बहुत अच्छे अच्छे बॉलर्स हैं, तो टीम इस इस मैच में प्लीमर को खिला सकती है, चांसेस है, अब ये नहीं है कंफर्मली खिलाए, instead of any bowler chances बन सकते हैं।
होम ग्राउंड देखो, ये हैनन रोवे का है और रोजमेरी मेयर का है। ये दोनों सेंट्रल हाइंड्स के लिए खेलती हैं, जो यहाँ का होम ग्राउंड है लोकल टीम के लिए। मिकाला ग्रिग भी सेंट्रल हाइंड्स की प्लेयर हैं, जिसको हम सेंट्रल स्टेक्स भी कहते हैं, सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट कहते हैं। England women, Tammy Beaumont open करेंगे डंगली के साथ, माया बुशीर वन डाउन है, Heather Knight, Amy Jones, Danielle Gibson, Beth Jaitt, Charlie Dean, Sarah Glenn, Lauren Bell, Lauren Filer आपको यहाँ पे दिख जाती है फाइलर। स्टैट्स देखेंगे फटाफट। सूजी बेट सत्ताईस मैच खेली है, एटीट्यूड के अंदर छह सौ रन है इसके। एक अर्धशतक है इस टीम के खिलाफ जो पहली बार बना लास्ट गेम के अंदर, क्योंकि देखा होगा आपने जिस तरह का बॉलिंग अटैक रहा, कैच भी ड्रॉप हुआ बात अलग है। लॉरेन फाइलर की बॉल के ऊपर दो कैचेस ड्रॉप हुए थे। सोलह मैचेस बैटिंग फर्स्ट, तीन सौ सात रन है, चेस के ऊपर ग्यारह मैच में टू नाइन्टी टू रन है, बेहतर आंकड़े रहे हैं इसके। इस वेन्यू पे चार मैच खेला है, बैटिंग तीन बार आई है, दो उनहत्तर और जीरो, तो कुल मिला के इकहत्तर रन किए हैं इसने। एक सौ ग्यारह का स्ट्राइक रेट है, तीन विकेट भी है, पार्ट टाइम एक या दो डाल सकती है जैसा लास्ट गेम में इन्होंने किया था। इजी गेस, कुछ खास नंबर्स रहे नहीं है, फॉर्म भी इतना स्पेशल नहीं कि आपको मैं डायरेक्टली कैसे को टीम में रखूँ। तीन मैचेस में चार रन है, बैटिंग फर्स्ट चार, चेस के ऊपर जीरो। फॉर्म की बात करें जीरो छब्बीस नबाद, सत्रह नबाद, छब्बीस उनतीस, फोर्टी नाइन जीरो रहा है। मिलिया खैर का आठ मैच में सौ रन से सौ का स्ट्राइक रेट है, सात विकेटें हैं, सिक्स पॉइंट टू की इकोनॉमी है, एक मोस्ट अवेलेबल प्लेयर बन सकती है। रिसेंटली हमने आईपीएल में देखा था दिल्ली वाले फेस में इसको विकेट्स नहीं मिले थे, एक भी विकेट इसको दिल्ली में नहीं मिला था। बट यह है इंटरनेशनल मैचेस, सर्किट बदला है, वेन्यू बदला है, कंडीशंस बदली है, जज्बात बदले हैं भाई साहब। तो Amelia Kerr can be the special. Last time जब यहाँ पर खेली थी इसने तीन विकेट निकाला था चार की इकोनॉमी के साथ, बल्ले से एक रन नाबाद भी किया था। डिवाइन का इक्कीस मैचेस में एटीट्यूड में चार सौ सात रन है, और तीन अर्धशतक है, चौदह विकेटें हैं, सात के अंडर इकोनॉमी रहती है इनकी, और रोल अच्छा होगा इनका, शायद बॉलिंग भी करनी चाहिए। रिसेंटली हमने डब्ल्यू पी एल में देखा बॉलिंग अच्छी कर रही थी, ओवर्स लंबे डाल रही थी, ऐसा नहीं था एक ओवर डाल रही हूँ। और वेन्यू के ऊपर तीन मैच में एक विकेट, उनतीस रन से सिक्स पॉइंट फोर की इकोनॉमी है। बॉलिंग इस वेन्यू पे तीन मैचों में दो बार करी है, पाँच ओवर डाला तीन मैचेस के अंदर कुल मिला के। मैडी ग्रीन चौदह मैचेस में वन फिफ्टी टू रन है, नाइन्टी टू का स्ट्राइक रेट है, और वेन्यू पे येट टू प्ले फॉर्म आठ ग्यारह सोलह बारह ग्यारह सत्तर इस तरह से रहा है। ब्रूक हैलिडे नौ मैचेस में एटी टू रन है, बैटिंग फर्स्ट एक, सोलह नाबाद, पच्चीस एक नाबाद, चेस के ऊपर सात दो तीन सत्ताईस नाबाद। जैस खैर सात मैचों में तीन विकेटें, तैंतीस रन है, साढ़े सात के अंडर इकोनॉमी है और चार बार विकेटलेस गई हैं, बट इनका रोल अच्छा है। इनको लास्ट गेम में बैटिंग में प्रमोशन भी मिला ओवर हैनन रोवे, तो ये आपको बैटिंग और बॉलिंग से कहीं ना कहीं से पॉइंट देके जा सकती हैं।
हैनन रॉ बहुत ख़राब स्पेल रहा लास्ट गेम के अंदर इनका, आठ मैचों में तीन विकेट्स, आठ के ऊपर या आठ के आसपास इकोनॉमी है। वेन्यू के ऊपर तीन मैच खेल चुकी है, लोकल प्लेयर है यहाँ की है, एक विकेट है, सिक्स पॉइंट फाइव की इकोनॉमी है। बॉलिंग फर्स्ट एक में एक, बॉलिंग सेकंड दो मैचेस में जीरो विकेट और दो बार विकेट लस गई है। रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा रहा है इसका, बट लास्ट गेम में यार बहुत निराश किया। जीरो तीन दो चार दो जीरो, बैटिंग भी थोड़ी बहुत कर लेती हैं ये, बट इस बार तो डिवाइन मिलिया खैर आ गई हैं तो कॉलेप्स होना नहीं चाहिए जैसा लास्ट गेम में हुआ था सूजी बेट्स को छोड़ के। दस मैचों में सात विकेटें ली तो हो गए और दो मैचेस में चार विकेट है वेन्यू के ऊपर। इसकी बॉलिंग में कॉटन बॉल का आई मीन कैच का चांस बना था बट ड्रॉप कर दिया था मैडी ग्रीन ने। वेन्यू के ऊपर भाई बहुत अच्छा आंकड़ा है, बॉलिंग फर्स्ट एक में एक, बॉलिंग सेकंड एक मैच में सीधा तीन विकेट है, साढ़े चार के अंडर इकोनॉमी है। रॉस मेरी मेर का पाँच मैच में तीन विकेट्स है, एटीट्यूड में छः की इकोनॉमी है, डेथ में आके बॉलिंग करती है। वेन्यू पे एक मैच में एक विकेट है, बॉल सेकंड करते हुए। फ्रैन जॉनस तीन मैचेस में चार विकेटें हैं, बॉलिंग फर्स्ट दो में तीन, बॉलिंग सेकंड एक में एक। मैं कल अगर को लास्ट मैच खिलाया, डेब्यू पे रन आउट भी है। प्लेमर तो पिछले गेम में जैस खेर का था पहला, तीसरा, ग्यारहवा, उन्नीसवां, हैनन रोवे का दूसरा, छठवां, बारहवां, इनका एक ओवर सूजी बीट्स ने कराया था सिक्सटीन। रॉस मैरी मेर का चौथा, सातवां, नौवां, बीसवां, फ्रान जोनस का पांचवा, तेरहवा, पंद्रहवा, सत्रहवा, ले तऊ का आठवां, दसवां, चौदहवां, अठारहवां ओवर था। इंग्लैंड के प्लेयर्स को देखते हैं। टैमी ब्यूमोंट सोलह मैचेस में तीन सौ बहत्तर रन से छब्बीस की औसत और सौ का स्ट्राइक रेट है। देखते हैं इस गेम में किस तरह से खेलती हैं। बैटिंग फर्स्ट एक, पंद्रह, ग्यारह, तेईस, चौदह, सत्तानवे, तेरह, पंद्रह। तो इनके जो आंकड़े रहे हैं वो सिर्फ दो मैचेस में अच्छे रहे हैं, दो या तीन मैचेस के अंदर, ओवरऑल सोलह मैचेस खेल के। ये एक डिसअपॉइंटिंग चीज़ रही है, कंसिस्टेंसी इतनी बेहतर नहीं है। फॉर्म देखो आप, पंद्रह दो, सोलह दो, बीस, बहुत दमखम रखती हैं। चल गई तो वैसा आपको एक तरफा हरा सकती है अगर आपने ड्रॉप कर दिया हो। सोफिया डंकली नौ मैचेस में एक सौ इक्यावन रन है, नाइन्टी सिक्स का स्ट्राइक रेट है। Clinical clinical hitter of the ball है, आती है लप्पे मारने की कोशिश करती है बॉल वन से। बत्तीस, ग्यारह, नौ, एक, चौदह, तिहत्तर इसका फॉर्म रहा है। पिछला गेम थोड़ा बेहतर रहा था। माया बुशीर का पाँच मैच में तिहत्तर, नाइन्टी सेवन का स्ट्राइक रेट है। पच्चीस चार, फोर्टी थ्री नाबाद, चेस के ऊपर एक। लास्ट गेम में फोर्टी थ्री किया इसने, बैटिंग फर्स्ट करते हुए इनिंग्स को एंकर किया था स्टार्टिंग में, फिर बाद में इसने अटैकिंग शॉट्स खेले थे। बीच में शांत हो गई थी वैसे, स्टार्टिंग में भी कुछ शॉट्स तो खेले ही थे। इधर नाइट दस मैचेस में दो सौ साठ रन है। पिछले गेम में इनका बहुत ही शानदार प्रदर्शन रहा, अहम भूमिका इन्होंने निभाई थी मैच के अंदर। बहुत से प्लेयर्स ने इनको कैप्टन वाइस कैप्टन किया भी था। इसने बॉलिंग भी करी लास्ट गेम में दो ओवर। एमी जोन्स चौदह मैचेस में एक सौ चौवालीस रन से एक सौ सत्ताईस का स्ट्राइक रेट है, दस कैच आठ स्टंपिंग करी है। तो इसके कीपिंग से अठारह डिसमिसल से सोचो आप चौदह ही मैचों के अंदर। मतलब लास्ट गेम में अनलकीली थी, रन आउट हो गई दो पे, वरना आपको और बेहतर इनिंग्स बिल्डअप करती हुई दिखती है। गिब्सन का एक मैच में एक रन और जीरो विकेट है, बॉलिंग सेकंड। लास्ट गेम में इसको डेथ और मिला, बीसवा तो भी विकेट नहीं निकाल पाई, बहुत कम होता है। बेस्ट है कुछ योगदान नहीं था लास्ट गेम में, बस कैच इसने जरूर पकड़ा था। चार्ली डीन का एक मैच में जीरो विकेट है, बॉलिंग सेकंड, इसका भी बहुत बेहतर स्पेल रहा था। इन फॉर्म है, Charlie Dean is a good wicket taker. इसके पास एक रिदम है विकेट्स निकालने का, आके बॉलिंग करने का अच्छा खासा बैक कर सकते हो। लास्ट गेम में अपनी वाइस कैप्टन थी। चार्ली डीन का नौ मैच, सारा ग्लेन का बारह विकेट्स है नौ मैचेस में, इनका भी लास्ट गेम में बहुत बेहतर स्पेल था। ये दो प्लेयर्स को आप ड्रॉप कर ही नहीं सकते, डीन को और सारा ग्लेन को। लॉरेन बेल दो विकेट बॉल सेकंड इस टीम की गो टू बॉलर है। फाइलर को लास्ट गेम में विकेट्स मिलते हैं, लेकिन वो कहते हैं ना लक फैक्टर भी चाहिए रहता है। दो कैच ड्रॉप है और इनके पास स्पेस है, बॉल बहुत तेज़ी से आती है जब बैट पे लगती है, जब बैटर्स उसको शॉट खेलते हैं तो डिफिकल्ट होता ही है कीपर के पास कैच जाना भी। वैसे फॉर्म ठीक रहा था, रोटेट करिए, आपका दिन रात तो विकेट्स निकाल सकती है। स्टम्प पे बॉल डालती हैं ये, वहाँ पे आपको बोनस मिल सकता है। तो पिछले गेम में लॉरेन फाइलर का पाँचवा और आठवां ओवर था, फिर जो दो ओवर बच रहे थे इसके, उसको इधर नाइट नहीं कराया, दसवां चौदहवां। लॉरेन बेल का पहला, तीसरा, सत्रह, उन्नीसवां, गिब्सन का दूसरा, बारहवां, सोलहवां, बीसवां, डीन का था चौथा, छठवां, तेरहवां, अठारहवां, सारा ग्लेन का सातवां, नौवां, ग्यारहवां, पंद्रहवां। मैचअप्स देखिए फटाफट। तो आप देखिए जो सूजी बेट्स है उनका मैचअप मोस्टली लॉरेन बेल के साथ ही रहा है। पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया, तीस बॉल के अंदर चालीस रन देंगे। एंड इधर नाइट ने पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया, छत्तीस रन दिए हैं सत्ताईस गेंदों में। Izzy Gaze versus Lauren Bell एक बार आउट किया, दो बॉल में जीरो रन देके। मिलिया खैर अगेंस्ट सारा ग्लेन आठ इनिंग्स में तीन बार आउट किया। देखा गया है जो मिलिया खैर है लेग स्पिन के सामने फंसती हैं, खुद ही लेग स्पिनर इनको अमांडा वेलिंगटन ने बहुत परेशान किया हुआ है। ऐसे बहुत स्पिनर्स है लाइक जो उनको परेशान करते हैं। डिवाइन अगेंस्ट ज़्यादा स्पेशल बैटल नहीं है भाई, स्पेशल मैच हो सकता है डिवाइन के लिए, इवन मिलिया खैर के लिए भी एक अच्छा गेम होगा। मेडिग्रीड इनका आप देखें, हीदर नाइट के साथ पांच इनिंग्स में तीन बार आउट हुई हैं, सोलह बॉलों के अंदर दस रन है। Brooke Halliday versus Charlie Dean चौवन गेंद पैंतीस रन, छह इनिंग्स में दो बार आउट किया है। जैस खैर नथिंग, लेगन कैस्प्रिक नथिंग, बजोंडॉन प्लीमर एक एक बार आउट किया हुआ है सबने। टैमे बोमोंट के खिलाफ लेता हूँ सोलह इनिंग्स में छह बार आउट कर चुकी हैं और लास्ट गेम में जैस खैर ने आउट किया था उसको बॉलिंग पे, तेरह इनिंग्स में दो बार आउट कर रखा है। कोई ऐसा स्पेशल मैचअप नहीं है टैमी बोमोंट के साथ जिसको हम पॉइंट आउट करके ये कह सकें यार ये हो सकता है। बस एक ये है कि ली तो जो वेटरन प्लेयर है इस टीम की वो उनका आउट कर चुकी हैं ज़्यादातर, because दोनों एक दूसरे के खिलाफ बहुत खेलते हैं। डंकली वर्सेस मिलिया खैर ये गजब की बैटल है, सात इनिंग्स में पांच बार आउट किया, पचपन गेंदों के अंदर फोर्टी टू रन देके। ले तऊ ने छह इनिंग्स में तीन बार आउट किया है, उनतीस बॉल के अंदर सत्रह रन देके। लास्ट गेम में ले तऊ ने इनको कॉट बिहाइंड किया था। माया बुशीर का नथिंग। हीदर नाइट की बात करते हैं, बहुत ही स्पेशल नॉक रही, कोई मैचअप नहीं है special. Amy Jones against Sophie Devine, सोलह इनिंग्स में सात बार आउट हुई हैं, एक सौ तेरह बॉलों में एट्टी थ्री रन है।
ठीक है, ये डैनी वाइट आएगा यार यहाँ, ये उसने डैनी गिब्सन ही लिख दिया डिज़ाइनर ने। ठीक है, ये डैनी वाइट है, आपको शक्ल दिख ही रही होगी इनकी, और नथिंग स्पेशल। और ये है अपनी बेस है, इसको भी डिज़ाइनर ने गलत लिख दिया, कोई नहीं। चलते हैं कॉमन कैप्टन मिलिया खैर, सोफी डिवाइन अलग जाना तो इधर नाइट है, डेनियल गिब्सन, सूजी बेट्स वाली टीम को आप रोटेट कर सकते हैं। चलते हैं फैंटेसी टीम्स की तरफ, तो कीपिंग सेक्शन आता है, इसमें एमी जोन्स मेरे लिहाज से फिर से बहुत बेहतर ऑप्शन है। लास्ट गेम में इजी गेज जिम टीम का पार्ट रही थी। बैटर सेक्शन में सूजी बेट्स बैक कर सकते हैं, लास्ट गेम में मैंने ड्रॉप किया था, आ, वो थोड़ा सा बैकफायर करा मेरे को, उनके बदले मैंने लॉरेन फाइलर को लिया हुआ था और उन्होंने आउट कर ही दिया था इनको यार, लेकिन कैच लिया नहीं कीपर ने। इधर नाइट है, डंकली को आप चाहे तो बैक कर सकते हैं, हाई रिस्क वाली कैटेगरी में मेरे लिए तो आती है ये हमेशा। इससे बेटर आप आए बुशरी को ले लो फिर, जो आपको एक इनिंग्स को एंकर करते हुए सही तरीके से चलाती हुई दिख जाती हैं। मिलिया खैर डिवाइन ले लो, हैनन रोवे एक खेलती हो तो आप ट्राई करो, वरना गिब्सन सबसे बेस्ट है। रॉस मेरी मेरे भाई साहब बहुत बेहतर प्लेयर है, बैटिंग करना जानती है, बॉलिंग इसके पास वेरिएशंस है। लास्ट ओवर लास्ट मैच में बीस ओवर डाला, लेता हूँ तीन से चार ओवर डालनी चाहिए। पहले मैं इंग्लैंड के प्लेयर्स को इंसर्ट कर लेता हूँ, लॉरेन बेल, फिर चार्ली डीन, तीन प्लेयर्स मेरे मस्ट रहेंगे। अब मेरे पास दो ही प्लेयर्स का ऑप्शन बचता है, यहाँ पे गेम फंसेगा, जिसमें आप चाहे तो रॉसमेरी मेरे को लो या तो हेनन रॉवे, और यहाँ से आप ले सकते हो लीता हूँ या तो जैस खैर। ठीक है, ली तो आती मिडल फेज में बॉलिंग करने, ठीक है, पावर प्ले के बाद आई थी लास्ट गेम में, और उस टाइम आप बॉलिंग करने आ रहे हो तो आपके सामने एमी जोन्स, इधर नाइट जैसी एक्सपीरियंस बैटर्स होती हैं। बट नई गेंद से क्या है, टैमी बेमोंट विकेट फेंक सकती है, इवन वो थोड़ी कम, बट सोफिया डंकली विकेट फेंक सकती हैं, तो जैस खैर वहाँ पे विकेट निकाल सकती है नई बॉल से, इसलिए तो is a very much better pick. तो कैप्टन करेंगे यार इस गेम में डिवाइन या फिर मिलिया खैर को कर दो, डिवाइन को वाइस कैप्टन कर दो, या तो फिर आप गिब्सन को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। बस दिक्कत क्या है, बैटिंग थोड़ी नीचे, इधर नाइट को कर सकते हैं जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रही है। ये टीम बनी है, मिलता हूँ आपसे मैं टेलीग्राम के ऊपर सुबह पाँच बजे। जय हिंद, लव you.